Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम शेयर करेंगे Eucharis Grandiflora, जिसको Eucharis Lily या अमेजॉन लिली भी कहते हैं। ये प्लांट आप ग्रीनरी के लिए भी अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि जब तक प्लांट पे फ्लावर्स नहीं आते हैं तब तक इसकी पत्तियां ही इतनी खूबसूरत लुक देती हैं आपके गार्डन में, क्योंकि पत्तियां काफ़ी बड़ी और खूबसूरत होती हैं। अमेजॉन लिली बल्ब से ग्रो की जाती है और ये तीन प्लांट्स हैं जो कि हमारी बुआ जी के गार्डन से हम आपसे शेयर कर रहे हैं, क्योंकि सर्दियों में हमने कुछ वीडियोस उन्हीं के गार्डन से शेयर की थी और आपसे तब कहा भी था कि इस प्लांट पे जब फ्लावर्स आएंगे तो आपसे शेयर ज़रूर करेंगे। तो अब फ्लावर्स आ गए हैं तो उन्होंने ये वीडियोस भेजी हैं, तो सोचा आपसे इसकी केयर और इसके फ्लावर्स के बारे में बात करते हैं। और आज हमने इनके बल्ब भी ऑर्डर कर दिए हैं, जब आ जाएंगे तो आपसे शेयर करेंगे, उनको ग्रो करना शेयर करेंगे। आज केवल इसके फ्लावरिंग पे हम आपसे कुछ बातें करेंगे। तो ये जो प्लांट्स हैं ये लगभग दो साल से उनके पास हैं और ये फ्लावर्स नहीं दे रहे थे। उसका क्या कारण था? उसका कारण था कि जब तक बल्ब हेल्दी नहीं होंगे तब तक आपको प्लांट पे फ्लावर्स नहीं मिलेंगे, चाहे आप कितनी भी देखभाल कीजिए। जब बल्ब छोटे होते हैं और हेल्दी नहीं होते हैं, यानी कि ज़्यादा उसमें इतनी पावर नहीं होती है कि वो फूड बना पाएँ और वो फ्लावर्स दे पाएँ, तब तक उस पर फ्लावर्स नहीं आएंगे। जब आप थोड़ी सी देखभाल करेंगे तो फिर प्लांट हेल्दी होंगे, जो बल्ब हैं वो हेल्दी होंगे और तभी उस पर फ्लावर्स आएंगे। तो धीरे धीरे जो फ्लावर्स हैं वो आते जा रहे हैं, फ्लावर स्पाइक बड़ी होती जा रही है और उस पर फूल खिलते जा रहे हैं। तो अब अमेजॉन लिली पर फ्लावर्स पाने के लिए क्या करना है? एक तो आपको लिमिटेड वाटरिंग करनी है, क्योंकि बल्ब वाला प्लांट है तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए सॉइल में, या फिर वेल ड्रेन्ड सॉइल बनाइए और ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रखिए पॉट का। तो अगर कभी ज़्यादा पानी हो जाता है बारिश में भी प्लांट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और बारिश में भी रखा रहता है प्लांट, लेकिन वेल ड्रेन्ड सॉइल और ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनाना है। और अगर वेल ड्रेन सॉइल नहीं है, पानी होल्ड होता है, तो आप प्लांट को ऐसी जगह पर रखें जहां पर उसमें बारिश का पानी ना जाए, क्योंकि ओवर मॉइस्चर होगा, ओवर वाटरिंग हो जाएगी तो फिर बल्ब गलने लगेंगे और फ्लावर्स नहीं आएंगे। और इस प्लांट को डायरेक्ट सनलाइट पसंद नहीं होती है, आप सेमी शेड में रख सकते हैं जहां पर हल्की फुल्की छन छन कर धूप आती हो या सुबह शाम की धूप आती हो, या ब्राइट लाइट प्लांट को बहुत पसंद है, इनडायरेक्ट लाइट बहुत पसंद है। तो आप इसको टेरेस गार्डन में रखिए, लेकिन ऐसी जगह पर जहाँ पे इसको डायरेक्ट सनलाइट ना मिले, या फिर अगर ग्रीन नेट ऊपर से लगाया हुआ है आपने तो उसमें भी ये आप रख सकते हैं। तो हल्की फुल्की धूप अगर प्लांट को मिलती रहे फिर तो कोई बात नहीं है। तेज़ गर्मियों में तो आपको बहुत धूप से बचा कर रखना है। तो अभी प्लांट पे फ्लावर्स आने लगे हैं और पानी और धूप के बारे में बात कर ली है। फर्टिलाइज़र की कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं होती है, लेकिन ये फ्लावरिंग प्लांट है तो आप साल में दो या तीन बार गुड़ाई करके गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट सॉइल में ज़रूर मिला दीजिए। तो उससे क्या है, जो बल्ब है वो हेल्दी बनेंगे और अच्छी ग्रोथ होगी। और ओवर मॉइस्चर का ध्यान रखना है, क्योंकि ओवर मॉइस्चर से बल्ब गलने लगते हैं, हेल्दी नहीं होंगे तो फ्लावर्स भी नहीं आएंगे, तो इस बात का ध्यान रखिए। तो इस प्लांट पर दो साल में पहली बार फ्लावर आए हैं और दोनों इसमें दो प्लांट्स में फ्लावर्स आ चुके हैं, थर्ड प्लांट की फ्लावरिंग अभी बाकी है। ये प्लांट साल में दो या तीन बार फ्लावर्स देता है, लेकिन ज़्यादातर ये रेनी सीज़न के आसपास ही आपको फूल देगा और सर्दियों में ये प्लांट ग्रोथ नहीं करता है। उधर स्प्रिंग सीज़न में भी इस पर फ्लावर्स आ जाते हैं फरवरी के बाद मार्च या अप्रैल में। तो ये आपके यहाँ के मौसम और टेम्परेचर पर डिपेंड करता है और आप उसकी कैसी देखभाल कर रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। तो इस फ्लावरिंग प्लांट को वो व्यूअर्स भी ग्रो कर सकते हैं जिनके यहाँ पर धूप नहीं आती है, क्योंकि काफ़ी व्यूअर्स ऐसी जगह पर रहते हैं जिनके पास बेलकनी है और बेलकनी में धूप नहीं आती है। तो आप इस प्लांट को ग्रो कीजिए और इस पर फ्लावर्स आपको मिल जाएंगे अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे जो हमने आपसे टिप्स शेयर की हैं। और आज ही हमने ऑर्डर किए हैं इनके बल्ब, तो आपसे शेयर करेंगे कैसे इनको ग्रो करना है और कैसे हम इसको मिट्टी बनाएंगे, इसकी तैयार करेंगे। तो बल्ब वाले प्लांट से उनकी एक तरह से देखभाल एक जैसी ही होती है, बस ओवर मॉइस्चर सॉइल में नहीं बनाना होता है, हल्की नमी रखनी होती है। अमेजॉन लिली को ह्यूमिडिटी पसंद है, इसीलिए आप इसके लिए पेबल ट्रे रख सकते हैं, यानी कि इसके पॉट के नीचे आपको ट्रे या प्लेट रखनी है, उसमें कुछ पत्थर रखने हैं और पानी भर देना है। तो इस तरह से क्या है, ह्यूमिडिटी बनी रहती है और प्लांट अच्छी ग्रोथ करता है। पत्तियों पर हल्का स्प्रे करें तो भी प्लांट अच्छी ग्रोथ करेगा, यानी कि जो मिस्टिंग होती है, मिस्टिंग आप कर सकते हैं तो उससे प्लांट काफ़ी अच्छा फील करता है। बारिश के सीज़न में यानी रेनी सीज़न में आपको जो पेबल ट्रे है वो रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बारिश के मौसम में अपने आप मौसम में ह्यूमिडिटी होती है जिससे प्लांट अपने आप अच्छी ग्रोथ करता है। अमेजॉन लिली एक हाउस प्लांट है, आप इसको इंडोर भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ऐसी जगह पर रखिए जहां पर ब्राइट लाइट मिले, फ्रेश एयर आनी चाहिए, कहीं बंद जगह आपको प्लांट को नहीं रखना है। फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप ज़रूर पूछिए। Thank you.